Sahiba को लगी चोट तो Angad ने पिलाया Sahiba को पानी। जी हाँ, आपको बता दें स्टार प्लस का शो Teri Meri Dooriyaan में आने वाले एपिसोड में जो आप देखने वाले हैं, जहां पर आप देख ही रहे हैं हम सबके भाई एपिसोड में दिखाया जा रहा है कि Angad और Sahiba दोनों ही गुरुद्वारे में हैं, जहां बैसाखी का सेलिब्रेशन चल रहा है, जहां पर वो दोनों सेवा करते नजर आ रहे हैं। तो इसी बीच वहां पर सीरत और गैरी भी मौजूद है, जिसके चलते भाई अब गैरी ने देख लिया है Sahiba को, जिसके बाद वो काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा है, उसको लग रहा है कि सीरत का सब कुछ प्लान है उसे फंसाने का। लेकिन एक तरफ जहां पर आपको बता दें गैरी वहां से फरार हो जाता है, तो उसी के पीछे जो है Sahiba जो है देखती है कि आखिरकार ये चला तो चला कहाँ गया। जिसके बाद आप देखेंगे जहां पर Sahiba उसे ढूंढने के लिए जाती है Angad को लेकर, तो इसी बीच में Sahiba घायल हो जाती है, उसको कोई पत्थर मार देता है अनजाने में, उसके चोट लग जाती है, माथे पर चोट लग जाती है। अब जिसके बाद में उसको भाई Angad बोलता है हॉस्पिटल ले जाने के लिए, लेकिन वो फिर भी मना कर देती है। जब Angad उसे पानी पिला देता है, वो बेहोश होती है तो उसको होश आ जाता है, लेकिन इसके बाद में Angad बोलता है कि तुम्हें हॉस्पिटल जाना चाहिए, लेकिन Sahiba का ये कहना होता है आज ये मुझे मौका मिला है, फिर ये मौका मुझे नहीं मिलेगा, तुम्हारे सामने सच आना बहुत ज़रूरी है। लेकिन फिर भी Angad उसकी बात नहीं मान रहा है। अब जिसके चलते Sahiba को चोट लगती है, उसे होश आ जाता है, लेकिन वो फिर भी हॉस्पिटल नहीं जा पा रहा है। अब Sahiba समझती है कि आखिरकार मैं सच लेकर आऊँ तो कैसे लेकर आऊँ, जिसके बाद में आप देखेंगे Sahiba कैसे जाएगी, कैमरा जहाँ पे सीसीटीवी फुटेज देखने को मिलेगा वहाँ पर जाके उनसे रिक्वेस्ट करेगी, उनसे बोलेगी प्लीज़ कैसे भी करके आप मेरे को दिखा दो। उसको ये चेक करना होता है कि गैरी और Sahiba, गैरी और सीरत जो है दोनों आखिरकार कहाँ पर लड़ रहे हैं, कहाँ पर वो बात कर रहे हैं, वो आए थे आखिरकार वो इस वक्त है तो है कहाँ। जिसके बाद में Sahiba को भी समझ में आ जाएगा और आप आने वाले एपिसोड में देखेंगे कि Sahiba कैसे Angad को लेकर जाएगी सीरत और गैरी के सामने, जिसके बाद में उन दोनों का खुलासा होता नजर आएगा। वेल, ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, दोनों लड़ रहे होंगे और Angad के सामने ही खुलासा हो जाएगा कि ये आखिरकार सीरत भागी तो किसके साथ भागी, सीरत जो है गैरी के साथ भागी थी। आप देखना हो कि आखिरकार क्या वहीं रोड पर सबके सामने ही गैरी का होगा बुरा हाल या फिर Angad लेकर जाएगा गैरी को बरार मेंशन, जिसके बाद में उसका बुरा हाल करता नजर आएगा। वेल, देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है। शो की कहानी काफ़ी नया मोड़ लेने वाली है, जिसके बाद में ये भी देखना होगा कि आखिरकार अब क्या होगा, Sahiba और Angad के रिश्ते का आखिरकार सीरत और गैरी का क्या होगा, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। वेल, आपका क्या है कहना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए।